हेलो बच्चों, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे प्री मैथ्स लर्निंग। बच्चों, इसमें हम इस चैप्टर में कुछ कॉन्सेप्ट्स के बारे में समझेंगे, जैसे साइज़ के बारे में, बड़ा छोटा, शेप्स के बारे में, अलग-अलग शेप, उनकी पोजीशन और उनकी क्वांटिटी के बारे में समझेंगे। तो बच्चों, उससे पहले आपको ये एक्टिविटी करनी है कि यहाँ पर एक पिक्चर दी गई है, इसको आपको कलर करना है। इसको कलर करके ब्यूटीफुली अलग-अलग कलर से आपको समझ में आएगा कि अलग-अलग शेप्स के बारे में। तो आइए एक एक करके पढ़ते हैं। सबसे पहले पढ़ते हैं कंपेयरिंग, let us compare, तुलना करना, जिसमें कि हम साइज़ के बारे में समझेंगे कि बिगर और स्मॉलर, बड़ी चीज़ कौन सी है, छोटी चीज़ कौन सी है। तो बच्चों, यहाँ पर आप हॉर्स, दो हॉर्स देख रहे हैं इस पिक्चर में। तो ये, ये वाला हॉर्स जो है ये बड़ा है और दूसरा छोटा है। आप देखकर ही समझ सकते हैं कि फादर हॉर्स is bigger और बेबी फोल is smaller. बच्चों, हॉर्स के बेबी को फोल बोलते हैं। अब हमें यहाँ पर कुछ ऑब्जेक्ट्स दिए गए हैं अलग-अलग, जिसमें हमें पहचानना है कि कौन सी चीज़ बिगर है, बड़ी है, कौन सी चीज़ छोटी यानी कि स्मॉलर है। तो यहाँ पर जैसे दो बॉल हैं, ये बिग है और ये स्मॉल है। इसी तरह से ये हाथी बड़ा है और ये छोटा, ये बड़ा और ये छोटा। तो बच्चों, इसमें आप इजीली देखकर समझ सकते हैं बिगर और ये smaller, bigger smaller, bigger smaller. इससे आपको चीज़ों के साइज का पता चल जाएगा। तो अब ये बिगर, ये स्मॉलर, बिगर स्मॉलर, बिगर और स्मॉलर। इसके बाद बच्चों हम पढ़ेंगे हाइट के बारे में। जब हमें किसी चीज़ की ऊंचाई देखनी होती है कि कौन सी चीज़ लंबी है, कौन सी चीज़ छोटी है, तब हम इसको देखकर पहचानते हैं। बड़ी चीज़ को टॉलर बोलते हैं, लंबी चीज़ को, और छोटी चीज़ को शॉर्टर बोलते हैं। तो बच्चों, जब दो चीज़ें होती हैं, जैसे आप देख रहे हैं यहाँ पर दो लोग हैं, तो यहाँ पर ये टॉल है फादर और जो सन है वो शॉर्टर है। तो इस तरह से टॉलर और शॉर्टर आप पहचान सकते हैं। यहाँ पर कुछ पिक्चर्स बनी हुई हैं जिसमें लंबी चीज़ को आपको टिक करना है और छोटी चीज़ को सर्कल करना है। जैसे ये दो पेड़ हैं कोकोनट ट्री, तो ये टॉलर है और ये स्मॉलर। इसी तरह से ये कैट टॉलर और ये स्मॉलर, टॉलर और ये स्मॉलर। इसी तरह से यहाँ पर डॉग टॉलर और ये स्मॉलर, टॉलर स्मॉलर। ये बच्चों हमेशा दो चीज़ों में कंपैरिजन किया जाता है, तब हम पहचान सकते हैं कौन सी चीज़ ज़्यादा लंबी है, कौन सी चीज़ छोटी है। तो आप इजीली यहाँ पर देखकर पहचान सकते हैं।
इसके बाद बच्चों हम पढ़ेंगे वेट के बारे में कि कौन सी चीज़ भारी है, कौन सी चीज़ हल्की है। भारी को हम बच्चों बोलते हैं हैवियर और हल्की चीज़ को बोलते हैं लाइटर। तो बच्चों I am ant, ant मतलब चींटी। तो और ये चींटी कितनी हमारे से कम वज़न की होती है, तो चींटी I am lighter than you, चींटी हल्की है हमारे से। I am tiny tortoise, I am heavier than you. बच्चों जो टॉर्टोइज होता है वो बहुत भारी होता है, उसका वज़न बच्चों के वज़न से ज़्यादा होता है। अब यहाँ पर कुछ चीज़ें दिखाई गई हैं जिसमें जो बच्चों भारी चीज़ें आप समझते हैं उसको टिक करना है और हल्की चीज़ों को यानी लाइटर चीज़ों को सर्कल करना है। जैसे कि आप देखते हैं हाथी, हाथी कितना बड़ा होता है और भारी भी होता है, तो इसलिए हाथी को टिक करेंगे, हाथी हैवियर है और ये मंकी छोटा होता है और क-, हाथी की तुलना में कम भारी होता है, तो ये लाइटर हो गया। इसी तरह से चेयर हैवी है और बॉल लाइट है, एरोप्लेन हैवियर है और साइकिल लाइटर है। तो इन दो चीज़ों की तुलना में बच्चों हमें हैवियर और लाइटर बताना है। जैसे बस हैवी है बाइक से, शूज़ हैवी हैं सॉक्स से, मॉनिटर हैवी है माउस से, ये पानी भरी हुई बाल्टी जो है वो हैवी है एक खाली मग से। इसी तरह से टेबल हैवी है इस फ्लावर वास से, वाटरमेलन एक ऑरेंज से हैवी होता है। तो इस तरह से बच्चों आप हैवी और लाइट चीज़ों को पहचान सकते हैं। इसके बाद हम पढ़ेंगे विड्थ के बारे में, यानी कि कौन सी चीज़ थिकर है, थिकर मतलब मोटी है, और कौन सी चीज़ पतली यानी कि थिनर है। तो बच्चों ये आपको फैट मोटा दिख रहा है और ये आपको पतला दिख रहा है, तो he is a fat and he is thin, पतले को थिन बोलते हैं। अब यहाँ पर कुछ चीज़ें हैं जिसमें कि, अ, थिक और थिन को आप पहचान कर मार्क कर सकते हैं। थिक चीज़ को टिक करना है और थिन यानी कि जो चीज़ पतली है उसको सर्कल करना है। जैसे यहाँ पर दो बैलून है बच्चों, पर्पल बैलून बिगर है, थिकर है, मोटा है, और रेड बैलून थिनर है। इसी तरह से ये पंपकिन थिक है और ये थिन, ये थिक थिन। इसी तरह से बच्चों आप बाकी के पिक्चर्स में भी पहचान सकते हैं, ये थिक, ये थिन, अब इसमें ये थिक है और ये थिन। तो ध्यान से देखकर इनमें पहचान कर आपको मार्क करना है। इसके बाद बच्चों हम पढ़ेंगे नियर और फार, यानी कि पास और दूर, डिस्टेंस के बारे में पढ़ेंगे, समझेंगे कि कौन सी चीज़ पास है कौन सी चीज़ दूर है। बच्चों पास और दूर दोनों एक दूसरे के लिए, अ, रेफरेंस के लिए यूज़ किए जाते हैं। उसके लिए हमें एक रेफरेंस पॉइंट लेना पड़ता है जहाँ से हम चीज़ों की दूरी को नापते हैं। जैसे कि ये जो डॉग है ये नियर the tree, पेड़ के पास है, और ये जो काऊ है ये दूर है ट्री से, तो ये फार हो गई। इसी तरह से जैसे कि ये tick the one that is near and circle the one that is far. तो अभी आप ये देख रहे हैं कि ये नियर है और ये फार है, ये नियर है, ये फार है। ये नियर मतलब पास में होती है चीज़ तो हमें बड़ी दिखाई देती है, दूर होती है तो छोटी दिखाई देती है, इसलिए ये फार है। इसी तरह से बच्चों जो चीज़ आपको ये नज़दीक है नियर और ये फार, ये नियर, फार, ये नियर और ये फार मतलब दूर। अब हम चीज़ों की पोजीशन के बारे में पढ़ेंगे कि हायर और लोअर मतलब ऊंचाई पर है या नीचाई पर है। तो बच्चों जैसे बर्ड है, ये बर्ड हायर है, ऊंचाई पर उड़ रही है, एंड फ्रॉग ये ज़मीन पर रहता है तो ये लोअर हो गया। इसी तरह से यहाँ पर कुछ चीज़ें हैं जिसमें हायर और लोअर को आपको पहचानना है। जैसे एरोप्लेन कहाँ उड़ता है, ऊंचाई पर उड़ता है, तो ये हायर हो गया। काऊ कहाँ चलती है, ये लोअर हो गया। इस तरह बटरफ्लाई हायर हो गया, रोज़ फ्लावर है वो लोअर है। इसी तरह से आप देखते हैं ये हनी बी जो है ये हायर हो गया और बी जो है वो लोअर हो गया। इसी तरह से काइट हायर और बॉय लोअर। इसी तरह से बाकी के चित्रों में भी आप हाई और लो को पहचान सकते हैं। इसके बाद बच्चों नेक्स्ट पेज पे हम पढ़ेंगे क्वांटिटी के बारे में, यानी कि एम्प्टी और फुल, खाली और भरा हुआ किसको बोलते हैं। बच्चों इस ग, इस गिलास में आप देख रहे हैं कुछ भी पानी नहीं है तो ये एम्प्टी है। जब कुछ नहीं होता है तो वो एम्प्टी होता है, और ये गिलास पानी से भरा हुआ है या इसमें दूध है तो ये फुल है। तो इस तरह से आपको खाली और एम्प्टी और फुल के बारे में बताना है। एम्प्टी के लिए ई लिखना है और फुल के लिए एफ लिखना है। जैसे कि ये गमला खाली है तो इसके लिए ई, और ये गमला भरा हुआ है इसमें फ्लावर्स हैं तो ये फुल हो गया। इसी तरह से ये एम्प्टी हो गया और ये फुल हो गया। इसी तरह से बच्चों ये जार फुल है और ये एम्प्टी है, ये बास्केट एम्प्टी है और ये फुल है, यानी कि भरी हुई है नाशपाती से। इसके बाद बच्चों हम मोर, लेस और इक्वल के बारे में पढ़ेंगे, यानी कौन सा ज़्यादा है, कौन सा कम है या बराबर है। जब दो चीज़ों की तुलना हो रही है तो या तो वो चीज़ उससे कम होगी या ज़्यादा होगी या बराबर होगी, तीन कंडीशन होती हैं। तो बच्चों जिसमें ज़्यादा होती है तो उसको मोर बोलते हैं। जैसे अब यहाँ पर ज़्यादा स्टार्स हैं तो ये मोर हो गया। सन ये लेस है, इस एक ही है। इसी तरह से काउंटिंग करके देखते हैं, जो चीज़ चीज़ नंबर में ज़्यादा होती है वो मोर है और जो चीज़ कम होती है काउंटिंग में वो लेस है। अब जैसे ये बीज हैं ये कम है इन फ्लावर्स से, इसी तरह से ये जो चीज़ बराबर आती है काउंटिंग में वो इक्वल होती है। तो इसी तरह से हमें अब यहाँ पर ये क्वेश्चंस दिए गए हैं एम मोर के लिए लिखना है और एल लेस के लिए। तो बच्चों ये मोर है और ये लेस है। अब ये एक है तो ये लेस हो गया, मग कई सारे हैं तो वो मोर हो गए। तो हमें काउंट करके देखना है बच्चों चीज़ों का। इसी तरह से one two three four five six, यहाँ पर सिक्स बॉल्स हैं तो ये मोर हो गई। डॉग वन है तो ये लेस हो गया। इसी तरह से ये ऑरेंज ज़्यादा है तो ये मोर और ये लेस, ये लेस और ये मोर, ये लेस और ये ब्रश ज़्यादा है तो ये ज़्यादा हो गए। तो अब बच्चों इक्वल ग्रुप्स को हमें टिक करना है। अब जैसे ये कैरेट और पोटैटो सेम है, तीन तीन है, तो ये इक्वल हो गए। अब ये इक्वल नहीं है तो इनको हम सर्कल नहीं करेंगे। अब ये भी एक है और ये भी एक है तो ये इक्वल हो गए। इस तरह से हमें चीज़ों को मार्क करना है। अब हम तो बच्चों ये था इस चैप्टर में। I hope आपको समझ में आया होगा। Thank you.